Welcome to speaking charts. आज हम देखेंगे nadaraya watson Envelope के साथ SuperTrend को ऐड करके ट्रेड के दौरान कैसे इजीली एंट्री और एग्जिट हो सकते हैं, उसके बारे में देखेंगे लाइव ट्रेड के साथ। ओके, और nadaraya watson Envelope को लेकर कैसे और ट्रेड किया जाए एडवांस लेवल पर, इसका कंप्लीट गाइड बुक के बारे में हम देखेंगे। और nadaraya watson Envelope को हम लोग क्यों यूज करना चाहिए, उसका खूबियां क्या है, उसके ऊपर भी हम देखेंगे। आपका समय वेस्ट ना हो इसलिए चैनल की इंट्रो और आउटर वीडियो ये दोनों भी मैं नहीं डाल रहा हूँ इसमें, क्योंकि आपका समय बहुत इंपॉर्टेंट है। नौ मिनट के अंदर ये वीडियो को फिनिश करने के लिए ट्राई करते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। अभी हम जानेंगे nadaraya watson Envelope दूसरा इंडिकेटर से कितना अलग है, स्पीकिंग चार्ट क्लब ट्रेडर्स इसको क्यों यूज करते हैं। तो इसका रीजन ये है कि वन बाय वन पांच छह रीजन है, उसको देखेंगे, देखना जरूरी है हमें। ये हमें क्लियर एंट्री और एग्जिट देता है। जब भी वॉल को ब्रेक करता है, जब भी वॉल को कैंडल ब्रेक करता है, एंट्री देता है, दूसरे एंड पे हम एग्जिट हो सकते हैं, री एंटर हो सकते हैं ट्रेड को कंटिन्यू करने के लिए। सेकेंड पॉइंट है, अपोजिट वॉल की तरफ पक्का टारगेट फिक्स कर सकते हैं। हमें टारगेट हमेशा क्लियर रहता है, ये कैंडल कहां तक जा सकता है, that is very. तीसरा ये है कि इससे हमें ओवरबॉट ओवरसोल्ड का लेवल पता चलता है। जैसे ये वॉल को क्रॉस कर रहा है मींस वहां पे ओवरसोल्ड हो गया है नीचे की तरफ है तो, और ऊपर की तरफ है तो ओवरबॉट हो गया है। या rsi से भी हम इसका एग्जैक्ट क्लियर एंट्री एग्जिट देख सकते हैं कि स्काल्पिंग करना आसान है, क्विक एंट्री और क्विक एग्जिट हो सकते हैं जब वॉल के बीच में ये ट्रेड करता है तो। पांचवा है clarity on crossing of wall leads to reversal. आप हमेशा देखेंगे जब भी ये वॉल को क्रॉस करता है पक्का रिवर्सल करता है, सो रिवर्सल हंड्रेड परसेंट श्योर रहता है। तो ये जो मैं चार्ट दिखाया हूं इस बेसिस पर तो हमेशा रहता नहीं है, फिर भी हमें रिवर्सल तो होना ही होना है। इसके अलावा हम सिक्स्थ प्लेस में देखेंगे पी आई बी नाइन और पिन बार रिजेक्शन वाला जो इंडिकेटर नाइन यूज करते हैं पीरियड प्लस SuperTrend को यूज करके हम इजीली सपोर्ट रेजिस्टेंट भी देख सकते हैं। वेरी इजी है ट्रेड करना। आज हम उस पार्ट को देखेंगे। अब आप देख रहे हो तो यहाँ पे पी आई बी नाइन आ रहा है येलो कलर में, उसके बाद SuperTrend नीचे से ब्लू कलर दिखाया।
चलिए इसके साथ कैसे ट्रेड किया जाए वो देखते हैं। इसमें डूज एंड डोंट्स क्या है, क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग कंफ्यूजन है कैसे ट्रेड किया जाए। अब देखेंगे पहले लिखा है कि फॉलिंग नाइफ को पकड़ना नहीं है, चाक गिरने वाला चाकू को पकड़ेंगे हमें चोट लगेगा। इसी तरह का ये कैंडल धड़ाधड़ गिरता है, हमेशा गिरते वक्त एकदम जो पांचवा मंजिल से सीधा कूद के निकलते हैं ना, इस तरह का कूदता है। जब चढ़ता होगा तो सीढ़ी में चढ़ के पांचवा मंजिल जाता है, इस तरह का ही चलता है। तो इसलिए कहते हैं कि फॉलिंग नाइफ को पकड़ना नहीं है। कहीं भी आप देखेंगे इस तरह का फॉलिंग नाइफ को पकड़ने के लिए कोशिश नहीं करना है। मीन्स आपका लेफ्ट साइड वॉल में कभी इस तरह का ग्रीन कलर का एंट्री सिग्नल मिलेगा, लेकिन करना नहीं है, हमें वेट करना है, वेट करके देखना है आगे। इस तरह का और भी आप, अ, स्क्रिप्ट्स में देखेंगे, यही है, ये important. So don't catch the falling knife है तो फिर कैसे, अ, कब ट्रेड करें। Let the Nadaraya envelope to form a U shape, नीचे की तरफ यू शेप बनने दें। इसका जो चैनल है या इसका जो कहते हैं EnvelopeEnvelope कहते हैं, जो वॉल कहते हैं, वो इस तरह का यू शेप में बनने दें। यू शेप बनने के बाद आपको ट्रेड करना आसान है, है ना। आप इस तरह का देखिए, ये वाला स्क्रिप्ट में भी यू शेप बनने की ट्राई कर रहा है। जब यू शेप बनेगा पक्का डबल बॉटम होने की संभावना रहेगा। इस तरह का यू शेप होना चाहिए। जब यू शेप बनने के बाद ही ट्रेड करना चाहिए, तब तक वेट करना चाहिए, राइट, ओके। तो entry, no entry on left side wall envelope, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत लोग अभी भी कंफ्यूजन में है, ये ऐसा क्या है, क्या रूल है। ये लेफ्ट साइड वॉल क्या होती है, यहाँ पे हमारे लिए रेड, रेड लाइन है, जो रेड EnvelopeEnvelope है उसी में टच करेगा, लेकिन हमें नहीं करना है। अब कई सारे चीज में देखिए टच किया है, यहाँ पर भी टच किया है, ये पैरेलल राइट साइड में चलेगा ऐसे ही। तो जब मार्केट धड़ाधड़ नीचे की तरफ गिरता है तो एक बार वॉल को टच करेगा, लेकिन हमें वेट करना है, नीचे यू से बढ़ने तक वेट करना है, नहीं है तो लेफ्ट साइड वाला वॉल में कभी नहीं करना है। लेफ्ट साइड वाला में एंट्री होना ही नहीं है। अगर ये राइट साइड वॉल को टच करता है तो हम एंट्री कर सकते हैं नीचे की तरफ और हमें टारगेट मिलेगा। ओके, तो इसमें भी देखिए लेफ्ट साइड में इन्होंने यहाँ पे तो पक्का सिग्नल दिया होगा, ग्रीन कलर बाद में हट गया होगा। इसमें राइट साइड में हमें कर सकते हैं। ये कह रहे हैं कि don't enter in left side wall for buy and sell, दोनों के लिए always enter in right side वाला, हमेशा दाहिने तरफ वॉल के साथ ही ट्रेड करना है। कैसे, अब देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में यहाँ पे एक सिग्नल मिला, यहाँ पर भी ये ऊपर गया, वो राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड में यहाँ पे पक्का तोड़ा है वॉल को, लेकिन यहाँ पे ट्रेड नहीं करना, ये साइड वे जाएगा। ये राइट साइड में आप कर सकते हैं, राइट साइड में अगर एंट्री होंगे वॉल को टच किया तो वो नीचे पक्का आएगा। इसी तरह राइट साइड वाल को ही फॉलिंग डाउन ट्रेंड में भी राइट साइड वाल को पिकअप करना है और वैसे भी अप ट्रेंड में भी आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड वाल को टच नहीं करना है। लेफ्ट साइड वाल से नीचे आएगा, करेक्शन होगी, डिप होगा, तो राइट साइड वाले को टच करेंगे, फिर ऊपर की तरफ आप आगे बढ़ सकते हैं। इसलिए कहते हैं nadaraya के साथ हमेशा राइट साइड वाल के साथ ही ट्रेड करना चाहिए, लेफ्ट साइड वाल में कभी नहीं करना है। ये पॉइंट आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। बहुत लोग पूछ रहे थे टेक्स्ट और कमेंट करके, इसलिए इस चीज़ को लेके अगेन मैंने बात करने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। सो एंट्री तो लेफ्ट साइड वाल में तो करना नहीं है, फिर कब करें? तो wait for a reversal candle. Reversal candle आने के लिए वेट करें। रिवर्सल कैंडल कैसे मिलेगा आप ये अभी देखते हैं, रिवर्सल कैंडल कैसे कैसे मिल रहा है। यहाँ पे आप देखिए, मैं इसको जूम भी कर रहा हूं। रिवर्सल कैंडल ये वाला कैंडल है, राइट। पहले जो रेड कैंडल नीचे आया उसके नीचे nadaraya ने ग्रीन कलर का सिग्नल दिया। ये चाहिए तो आप सिग्नल को हटा दीजिए, सिग्नल बड़ा कंफ्यूजिंग है, बहुत लोग को ये सिग्नल देखने के बाद तुरंत एंट्री कर लेते हैं, वो नीचे आ जाता है फिर से। सो पहला वाला ग्रीन कैंडल आया रेड कैंडल के बाद, वो तो हो गया है ऑलमोस्ट <clears throat> रिवर्सल कैंडल है, लेकिन कंफर्मेशन कैंडल नहीं आया, फिर वो रेड हो गया, फिर नीचे आया ना। ये जो दो कैंडल है इसके बाद देखिए पक्का ग्रीन कैंडल हुआ है। ये ग्रीन कैंडल पक्का अंदर होना चाहिए, EnvelopeEnvelope के अंदर अगर होगा तो हम उसको मानेंगे confirmation candle. So wait for the reversal candle. उसके बाद वो जो ग्रीन कैंडल मिला है वो फॉर्म इनसाइड द वॉल है, इनसाइड द वॉल फॉर्म होना चाहिए। तो ये जब फॉर्म होगा हम मान सकते हैं कि ठीक है, यहाँ से रिवर्सल की संभावना है। तो ये ना देखते हुए जैसे ही लेफ्ट साइड वाल में ग्रीन कलर की अगर एरो आ गया, एंट्री कर लिया, हम धोखा खाएंगे इससे, क्योंकि ये कभी शिफ्ट कर लेता है वो रीपेंट कर देता है, इसीलिए वहां पे नहीं करना चाहिए। यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पे इन्होंने एंट्री तो किया होगा, एक दो कैंडल के बाद ऊपर गया है पक्का, फिर भी वो साइडवेज गया है। तो साइडवे के लिए हमें वे साइडवेज का दिक्कत होगी होगी, इसीलिए हमें क्या करना है, जो कंफर्मेशन कैंडल है वो अंदर बनना चाहिए और <clears throat> जो रिवर्सल कैंडल है वो बाहर होना चाहिए, राइट। सो यहाँ तक क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, इस तरह का चीज़ को हम चेक करते हैं। यहाँ पे बाहर भी नहीं आया वो कैंडल, ग्रीन कैंडल जो रिवर्सल कैंडल है वो बाहर भी नहीं आया, राइट। सो बाहर नहीं आता तो साइड वे मार्केट चले जाता है। सो साइड वे चलता है, हम राइट साइड वाल से हम ट्रेड कर सकते हैं, राइट। ये राइट साइड वाल तक जाएगा, राइट साइड वाल से नीचे आएगा। सो राइट साइड वाल में आप एंट्री करेंगे, शॉर्ट सेल मारेंगे, ऑटोमेटिकली नीचे आ जाएगा। अगर लेफ्ट साइड वाल देखते हैं तो आप हमेशा क्या सोचते हैं कि बाई करते हैं, लेफ्ट साइड वाल में बाई करते हैं, वो गड़बड़ हो जाता है। तो यहाँ पे ये नहीं करना है, राइट साइड वाल से शॉर्ट सेलिंग मारना है डाउन साइड ट्रेंड में। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं।
कंफर्मेशन कैंडल इनसाइड होना चाहिए तो हमने देख लिया। अभी let the candle to cross PIB nine. PIB इस ये है कि pin bar rejection prepared by HOIP, H O I P, एक आथर है, उसने ये बनाया। ये मैं नाइन पीरियड का लगाया हूँ, आप भी लगा सकते हैं। कभी भी रिवर्सल कैंडल के बाद, कंफर्मेशन कैंडल के बाद आपको एक बार नाइन के ऊपर सेटल होगा, या तो रिजेक्ट होगा नाइन के ऊपर, नहीं है तो नाइन के ऊपर सेटल होगा। सेटल होने के बाद ऊपर बढ़ने की संभावना ज्यादा हो जाता है। अब इसमें देखिए रिवर्सल कैंडल, कंफर्मेशन कैंडल, उसके बाद सेटलिंग कैंडल नाइन के ऊपर, नाइन के ऊपर ऑटोमेटिकली ऊपर चला गया। इसमें भी देखिए, कहीं भी देखेंगे अगर नाइन के ऊपर सेटल होता है धीरे धीरे, इसमें भी नाइन के ऊपर सेटल हो रहा है, इसमें भी नाइन के ऊपर सेटल हुआ है, इस स्क्रिप्ट में भी। ये लाइव मार्केट है, लाइव मार्केट से दिखा रहा हूं मैं। सो नाइन के ऊपर इस तरह का सेट कर सकते हैं। दूसरा एक और इंडिकेटर है आपको एकदम परफेक्ट एंट्री एग्जिट देने के लिए, that is SuperTrend है। SuperTrend में आप SuperTrend ऐड कीजिएगा, ऐड करके वन हाई वन सेटिंग में वन हाई वन चेंज कर लेना बहुत है आपको। करेक्ट जहां पे रिवर्सल कैंडल के बाद कंफर्मेशन कैंडल मिलेगा, उसके बाद पीआईबी नाइन के ऊपर जैसे कैंडल चलना शुरू हो जाएगा वहां से आपको सिग्नल देना शुरू कर देगा। नीचे से अगर यहां से सिग्नल दिए आप एंट्री पक्का कर सकते हैं SuperTrend को लेके। अदरवाइज समटाइम वो SuperTrend सिग्नल देता नहीं है, अगर पैरेलल चलता है तो। जब वो पीआईबी नाइन और SuperTrend के हिसाब से ऊपर चलता है तब वो सिग्नल देता है, है ना। तो in this way we could trade. So ये वीडियो में हम इतना ही बताने के लिए आए हैं। अभी आगे हम SuperTrend के ऊपर और भी वीडियोस रिलीज करेंगे। Thank you
friends. अभी हम इंडिकेटर और सेटिंग्स के बारे में देखेंगे। SuperTrend में कीवन ओज बिल्जिक उनका जो SuperTrend है वो ऐड कर लेना। Then add करने के बाद we have to add that PIB now pin bar rejection indicator by HOIP, H O I P, उनका ऐड कर लेना। सेकंड इंडिकेटर हो गया। थर्ड इंडिकेटर अपना nadaraya ऐड करना है, nadaraya Watson Envelope. सो अभी हम तीनों को ऐड कर दिए हैं। ऐड करने के बाद now let us change the settings. हम सेटिंग्स को चेंज करते हैं। <clears throat> सेटिंग चेंज करना नहीं करना आपके ऊपर है। मैं मेरे हिसाब से कलर्स को चेंज कर रहा हूँ, बट SuperTrend का सेटिंग तो चेंज करना ही है, राइट। nadaraya watson Envelope का कोई सेटिंग चेंज करने की जरूरत नहीं। पीआईबी में चाहिए तो ये येलो कलर रख सकते हैं या आपकी पसंद कलर कुछ भी रख सकते हैं। और इसको 21 को इनपुट में जाके 9 कर देना है। Then SuperTrend देखेंगे, SuperTrend के सेटिंग में जाके इनपुट में ten H L two three है, इसको one A T R period one और हाई रखना है सोर्स में। Then A T R multiplier को 1 कर देना है।
ये हो गया। देन स्टाइल में जाके आए, ये जो सेलिंग बाइंग का सिग्नल है वो बहुत दिखता है, कंजेस्टेड लगता है। मैंने बाई और सेल का चेक बॉक्स को ऑफ कर दिया। और अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड का कलर चाहिए तो चेंज कर सकते हैं। मैंने अप ट्रेंड का ब्लू कलर लगा दिया, अप ट्रेंड का जो बिगिन्स है उसका भी ब्लू कलर दिया, और जो सिंबल है उसको मैंने डायमंड या एरो भी रख सकते हैं चाहे तो, ठीक है, एरो रख लेंगे हम, अप एरो कर लेते हैं। देन वैसा ही डाउन ट्रेंड का रेड कलर, क्योंकि ऑलरेडी वॉल भी रेड कलर में है, आ, हम डार्क रेड या तो पर्पल कलर रख सकते हैं, purple would be more better, purple रख लेते हैं, राइट, नज़दीक वाला पर्पल ऑन कर लेते हैं। देन डाउन ट्रेंड बिगिंस उसको भी पर्पल कर देते हैं, थोड़ा सा लाइन मोटा कर सकते हैं, it will become visible because candles के बीच में ना वो लाइन दिखाई नहीं देता, थोड़ा सा आ, बड़ा कर देना ठीक रहेगा। देन डाउन ट्रेंड बिगिंस को भी कर देते हैं colour change into that pink purple colour को, राइट। बस इतना ही है सेटिंग। इसका भी आप डाउन आ रहा कर देते हैं, ओके कर देते हैं, बस हो गया। आप नाउ अभी आप जूम करके देख रहे हैं, क्लैरिटी है, जहाँ पे पिन बार को काट रहा है वहाँ पे है, जहाँ से <clears throat> अप ट्रेंड शुरू हो रहा है, और जूम करेंगे जो एरो भी दिखाई देगा। जब ट्रेड करते हैं तो हम और अच्छा खासा जूम करके रख सकते हैं, उससे क्लैरिटी रहता है। Okay, thank you so much, next video में मिलते हैं।